तिनका तिनका था हमने सवारा, अपनी वो माटी और घर बारा। लुट रहा ये चमन अपना वतन, आँखों से अपनी लुट रहा ये चमन अपना वतन, आँखों से अपनी संकल्प बोल के हम तो निकल पड़े, हर द्वार खोल के गगन कहे Vijayi Bhav, Vijayi Bhav. गगन कहे Vijayi Bhav. है रात की सुरंग भटकी है रोशनी, है छटपटा रही रोशनी। गगन कहे Vijayi Bhav.
ओम शांति। विकारों पर विजय की यात्रा में आज जिस कमजोरी के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है Jidd Karna. ये जो Jidd करने की कमजोरी है इसको हम सभी पहचानते हैं। सबको पता है Jidd Karna क्या होता है। सबने अपनी लाइफ में कभी ना कभी इसका अनुभव भी किया होगा। किस किस को लगता है अभी भी हमारे अंदर ये संस्कार है, अभी भी हम Jidd करते हैं? हाँ, सुशील भाई तो Jidd करते हैं, क्लास कराओ क्लास कराओ <laughs> ये Jidd करते हैं।
तो ये जो जिद करने का संस्कार है, ये सूक्ष्म और स्थूल दोनों रूप में हो सकता है। जो स्थूल जिद होती है वो तो हम सभी को दिखाई देती है कि कोई आत्मा, कोई व्यक्ति अपनी बात पर जब अड़ जाता है उसको हम कहते हैं कि ये बहुत जिद कर रहा है। लेकिन एक होती है सूक्ष्म जिद, जो हमारे अपने ही मन के संकल्पों के साथ हम लड़ते रहते हैं। हमारे ही मन में जब दो टाइप के संकल्प चलने लगते हैं और हम एक संकल्प पर ही अड़े रहते हैं, वो भी एक प्रकार की जिद है, सूक्ष्म जिद। जिद किसी छोटी सी बात के लिए भी हो सकती है और किसी बड़ी बात के लिए भी हो सकती है। बिल्कुल छोटी-छोटी बात के लिए भी कई बार इतनी बड़ी-बड़ी जिद हो जाती है कि वो बहुत बड़ा स्वरूप ले लेती है। जैसे अभी हम लोग यहाँ क्लास में बैठे हैं, यहाँ पर ये जिद का संस्कार पनप सकता है, जागृत हो सकता है, हो सकता है। मान लीजिए कोई व्यक्ति है जो रोज आता है क्लास में और उसकी कोई जगह फिक्स है कि वो हर रोज आके वहीं बैठता है, लेकिन आज जब वो आया तो उसके पहले कोई आके वहां बैठ गया था, तो उसने उसको बोला कि भैया आप कहीं और बैठ जाइए, ये मेरी जगह है। और उसने बोल दिया कि भाई इतनी सीट खाली है, आप कहीं और बैठ जाओ। तो इसमें क्या होगा, जिद का संस्कार तुरंत जागृत हो जाता है कि नहीं ये मेरी सीट है, जब मैं रोज यहाँ बैठता हूँ तो मैं यहीं बैठूंगा, आप कहीं और बैठो। और जैसे ही हमारा जिद का संस्कार जागृत होता है तो हम सामने वाले के जिद के संस्कार को भी जागृत कर देते हैं। वो बंदा भी जिद पकड़ लेता है, मैं भी कहीं और नहीं बैठूंगा, मैं यहीं बैठूंगा, आप कहीं और बैठ जाओ। तो ये जिद इतनी बढ़ती रहती है कि वो बोलता है मैं भले खड़ा रहूंगा पूरा दिन, लेकिन मैं कहीं और नहीं बैठूंगा, मैं इसी सीट पे बैठूंगा। ये क्या हुआ, बहुत छोटी सी बात थी, बहुत आराम से आप कहीं और जाके बैठ सकते थे, लेकिन जिद का संस्कार जागृत हो गया कि ये मेरी सीट है। ये जो जिद का संस्कार जागृत हुआ, इसके पीछे कौन से विकार ने काम किया? कौन से विकार ने काम किया इसके पीछे? अहंकार। मेरी सीट है, अभिमान, देह अभिमान आ गया। तुरंत जैसे ही व्यक्ति ने मना किया कि मैं नहीं उठूंगा, तुरंत अहंकार आ जाता है। इसीलिए इसको अभिमान कहते हैं। अभिमान मतलब अभी अभी मेरी बात मानो, अगर नहीं मानी तो कहते हैं ना अहंकार को ठेस पहुंच जाती है। और कौन सा विकार इसमें काम करता है? और कौन सा विकार? एक तो अभिमान, सबसे पहले तो अभिमान जागृत होता है। दूसरा अपमान की फीलिंग आती है। अपमान की फीलिंग भी किसको आती है? जिसको अभिमान होता है। और, और कोई विकार है जो इस सिचुएशन में काम कर रहा था?
हम्म, अभिमान को, स्वमान को ठेस पहुंच गई। और और कौन सा? एक अटैचमेंट, मेरी सीट है, कोई और कैसे यहाँ पे बैठ गया। सीट से भी अटैचमेंट हो जाती है कि ये मेरी है तो मैं कहीं और नहीं बैठूंगा। <laughs> और कौन सा विकार यहाँ पे काम करता है? भय का विकार। भय क्यों? छीन ना जाए। मैं तो सालों से यहीं बैठता आ रहा था, अभी कल से अगर ये रोज यहाँ बैठने लग गए तो मेरी सीट छिन जाएगी। भय का विकार काम करता है। ये जो सारे विकार हैं, जिद क्या है, इन सभी विकारों का रिजल्ट है जो आत्मा में कहीं ना कहीं छुपे हुए बैठे हैं। जब कोई व्यक्ति जिद करता है तो पता चल जाता है क्या क्या छुपा हुआ था अंदर। और ये जिद का संस्कार पनपने कब से लगता है, कब से आत्मा में आने लगता है जिद का संस्कार? बचपन से। जब हम छोटे-छोटे बच्चे होते हैं तब से ये जिद का संस्कार आत्मा में आने लगता है। हमने देखा है ना छोटे-छोटे बच्चे कैसे सड़कों पे लोटपोट हो रहे होते हैं, यही खिलौना चाहिए, यही चॉकलेट चाहिए। उसके बदले में आप उन्हें भले उससे अच्छी कोई चीज दे भी दें, लेकिन वो अड़ जाते हैं कि हमें वही वाला चाहिए। तो जिद का संस्कार क्या करता है? आत्मा के सोचने समझने की शक्ति को खत्म कर देता है। बच्चा जो चीज मांग रहा होता है, माँ बाप अगर उससे बढ़िया चीज भी लाके दे दे, वो उसको भी फेंक देगा कि नहीं, मैंने जो बोला है मुझे वही चीज चाहिए। क्या हुआ? सोचने समझने की शक्ति खत्म हो गई, सिर्फ अड़ गए कि मुझे वही चाहिए। फिर ऐसी सिचुएशन में माँ बाप को क्या करना पड़ता है? क्या पिटाई से भी नहीं माने तो क्या करना पड़ता है? देना पड़ता है उसको, है ना, क्योंकि <laughs> तो देना पड़ता है। और जब दे देते हैं तो उससे क्या होता है, आत्मा में ये संस्कार और पक्का हो जाता है कि अगर कुछ भी चाहिए जिद करो और मिल जाएगा। तो बचपन से आत्मा में ये संस्कार हमारे पक्का हुआ कि जिद करने से जो चाहिए मिल जाएगा। जिद की अगर परिभाषा देखें तो जिद माना अपनी बात पर अड़े रहना और दूसरे सबको अपने आगे गलत समझना। जिद वाले व्यक्ति को लगता है सिर्फ मैं ही सही हूं और बाकी सब गलत हैं, और अपनी ही बात को वो सही सिद्ध करता रहता है। भले उसको अंदर से पता भी होता है कि जो दूसरे लोग बोल रहे हैं वो सही है, लेकिन अपनी जिद के कारण वो अपनी बात को सही सिद्ध करने में लगा रहता है। बाबा के भी महावाक्य है, जिद वाली आत्मा सिद्ध करती है।
अपनी बात को राइट प्रूव करती है। जो बात सच होती है उसको प्रूव नहीं करना पड़ता कि ये राइट है, लेकिन जो बात गलत होती है उसको राइट प्रूव करना पड़ता है और उसी को जिद कहते हैं। कहते हैं ना, ब्रह्मा भी उतर आए तो हम उसकी भी मत नहीं मानेंगे, ये है जिद। और बाबा मुरलियों में भी कई बार ऐसे एग्जाम्पल देते रहते हैं कि बच्चे बाप का भी सामना करते हैं, अपनी जिद पे अड़ जाते हैं। और वो जिद भी कैसी होती है कि हम इनको क्यों माने। जैसे बाबा साकार के अनुभव, साकार की बातें जब बताते हैं तो बच्चे कई ऐसे कहते थे कि हमारा डायरेक्ट कनेक्शन शिव बाबा से है, हम ब्रह्मा बाबा को क्यों माने। ये जिद होती थी। कईयों की जिद होती थी हम दादियों की बात क्यों माने, अपने बड़ों की बात, ये मेरा इंचार्ज क्यों है, मैं इससे ज़्यादा समझदार हूँ, मुझे इससे ज़्यादा नॉलेज है। यहाँ जब ये बातों में जिद आने लगती है तो जिद वाली आत्मा का फिर क्या हाल होता है, उसको धीरे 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 यहाँ से फिर जाना पड़ जाता है, क्योंकि जिद का संस्कार आत्मा को सोचने समझने की शक्ति उसकी बिल्कुल खत्म कर देता है। हमें समझ ही नहीं आता है कि हम ये सब कर क्यों रहे हैं। तो ये है जिद का संस्कार। तो हम लोग अपने अंदर भी अगर चेक करें जिद का संस्कार, सबसे पहले देह अभिमान, मैं ही राइट हूँ, मैं जैसे चल रहा हूँ वो ही राइट है, मैं जैसे बोल रहा हूँ वो ही राइट है। और किस बात में जिद होती है, मैं जैसे पुरुषार्थ कर रहा हूँ वो ही राइट है। अहंकार जिद को पनपने देता है। और जैसे हमने अभी बात की कि भय होता है अंदर में, भय कैसे, जैसे मान लीजिए चार पांच लोगों का कोई ग्रुप है और उस ग्रुप में आप सबसे बड़े हैं जिसको डिस्कशन करना है, और उस ग्रुप में अलग-अलग लोग अपनी बातें कह रहे हैं और उनकी बातें इतनी अच्छी हैं कि शायद उतनी अच्छी बातें आपके माइंड में भी नहीं आती हैं, पर वहाँ पे भय है कि अगर मैंने ये बोला कि इनकी बात बहुत अच्छी है तो कहीं मेरी जो पोजीशन है वो मेरी पोजीशन छूट नहीं जाए। तो इसलिए क्या करते हैं, अपनी ही बात पे अड़े रहते हैं कि जो मैं कह रहा हूँ वही राइट है, वही होगा। अंदर से जिद वाली आत्मा को पता होता है कि मैं जो कह रहा हूँ वो राइट नहीं है, लेकिन ऊपर से वो उस जिद में अड़ी रहती है। और कौन सा संस्कार हमने कहा था? अटैचमेंट का संस्कार, मोह का संस्कार। मोह का संस्कार में सबसे फेमस कौन सा रिश्ता है? माँ और बच्चे का रिश्ता। माँ और बच्चे के रिश्ते में जिद होती है?
बच्चों की होती है, माँ की होती है? हाँ। <laughs> माँ की भी जिद होती है, माँ बच्चे के रिश्ते में। बच्चे को दो रोटी भी खानी होगी, लेकिन माँ जबरदस्ती क्या बोलेगी? नहीं, तीन खा, चार खा। क्यों? प्यार नहीं, उसको बाबा मोह कहते हैं। अटैचमेंट, अटैचमेंट है, इसीलिए जिद पकड़ लेते हैं और उससे कई बार उसकी तबीयत भी खराब हो जाती है। तो ये है अटैचमेंट। और कैसे अटैचमेंट दिखता है माँ बच्चे के रिश्ते में? मान लीजिए बच्चे का एडमिशन कहीं बहुत अच्छी जगह पे हो गया, लेकिन वो बहुत दूर है, तो माँ जिद पकड़ लेती है, तुझे इतनी दूर तो मैं नहीं जाने दूंगी। अंदर से पता है कि वहां जाएगा तो इसका भविष्य बन जाएगा, लेकिन कौन सा संस्कार काम कर रहा है? जिद, मोह का संस्कार, जिसने जिद को जागृत किया। तो मोह भी जिद के संस्कार को जागृत करता है, गुस्सा जिद के संस्कार को जागृत करता है। गुस्सा कैसे? आपने कोई बात कही, बहुत शुभ भावना से कही, लेकिन सामने वाले ने रिजेक्ट कर दी। जैसे आजकल लोग एक दूसरे को कौन सी बातें ज़्यादा कहते हैं अपने हेल्थ से संबंधित। आपने किसी को समझाया कि भाई ऐसे करना चाहिए, रोज वॉकिंग करनी चाहिए, ये खाना चाहिए, दूसरे ने बोल दिया कि आपको जो करना है करो, हमारी हेल्थ तो अच्छी है, है ना? तो कहते हैं, लेकिन अगर कोई मानता है या नहीं मानता है, उसमें हमें डिटैच नहीं, अगर उसमें डिटैच नहीं होके जिद पकड़ लेते हैं कि आपको अभी समझ में नहीं आ रहा है, देखना भविष्य में फिर आपको तकलीफ होगी ना, फिर आपको इस बात का पता पड़ेगा। ये सब क्या होता है, जिद पकड़ लेते हैं कि अभी अभी मेरी बात को आप मानो। अगर नहीं मान रहे हैं तो उसमें हमें अपमान की फीलिंग आने लगती है। हमारे शास्त्रों में ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जहां पे एक छोटी सी जिद के कारण बड़े-बड़े युद्ध छिड़ गए। कौन से एग्जाम्पल हैं हमारे शास्त्रों में? महाभारत। महाभारत कैसे हुई? दुर्योधन की जिद थी कि मैं सुई के नोक के बराबर राज्य भी पांडवों को नहीं दूंगा। इस जिद ने महाभारत को जन्म दिया। तो दुर्योधन की ये जिद क्यों थी? क्योंकि एक तो उसका अहंकार था कि मैं इनको राज्य क्यों दूं, दूसरा अंदर में भय था कि अगर थोड़ा भी राज्य इनको दे दिया तो ये मुझसे भी अच्छा राज्य खड़ा कर लेंगे। तो उस जिद ने महाभारत को जन्म दिया। और, और कौन से शास्त्र में जिद का संस्कार देखने को मिलता? हाँ, रामायण में एक तो सीता की जिद कि मुझे सोने का हिरन चाहिए, और रिजल्ट क्या निकला कि उसको रावण की शोक वाटिका में जाके बैठना पड़ा। और किसकी जिद थी राम, रामायण में? और भी किसी की थी? कैकई की जिद थी। कैकई की जिद थी कि राम को वनवास दो और भरत को राजगद्दी दो। इसने भी क्या किया, रामायण की शुरुआत इससे हुई। इसमें कैकई का क्या था, उसका मोह था भरत के प्रति कि मेरे बच्चे को राजगद्दी मिले, और डर था कि अगर राम इधर ही रहा तो भरत राज्य नहीं करेगा, इसलिए राम को वनवास पे भेज दो। ये जिद रामायण में जो दिखाई देती है, कितने बड़े-बड़े युद्धों को इन्होंने जन्म दिया। और किसी शास्त्र में दिखाई देता है और किसी कहानी में जिद का संस्कार? जैसे भक्त प्रहलाद की कहानी सुनाते हैं, उसमें एक राजा हिरण्यकश्यप थे, उनकी क्या जिद थी कि सब लोग मुझे भगवान माने, कोई भी विष्णु की पूजा नहीं करेगा, सब लोग मुझे ही भगवान मानेंगे। इस जिद ने उसका भी जो उसका अंतिम समय आया वो इस जिद के कारण आया। तो ऐसे शास्त्रों में बहुत सारी कहानियाँ हैं, बहुत सारे उसमें उदाहरण हैं, और कहीं ना कहीं से देखा जाए तो सब कुछ जिद के संस्कार पर ही निर्भर कर रहा था। तो जिद का संस्कार ऐसे लगता है कि छोटी सी बात है, जिद ही तो कर रहे हैं ना। बच्चे जब जिद करते हैं तो उसको कोई बुरी बात नहीं मानी जाती है, सोचते हैं कि चलो बच्चा है जिद तो करेगा ही। लेकिन अगर इसको हम गहराई से समझें तो जिद का संस्कार बहुत डेंजरस संस्कार है। और जिद का संस्कार किसी ना किसी अंदर के विकार की उपज है। अंदर हमारे कोई ना कोई बुराई है जिसके रिजल्ट में जिद का संस्कार आता है। जैसे रिश्तों में भी जिद होती है ना, रिलेशनशिप में, रिश्तों में क्या जिद होती है? जैसे हस्बैंड वाइफ का जब रिश्ता होता है तो जिद होती है कि आप सिर्फ मेरे साथ ही रहो, मुझसे ही बात करो, किसी और से बात नहीं करो। ये जिद का संस्कार क्यों है? क्योंकि वहां पे इनसिक्योरिटी है कि कहीं ये आत्मा मुझसे छीन नहीं जाए, उसके कारण हम जिद करते हैं। कंपैरिजन जब करने लगते हैं आपस में, तब भी जिद का संस्कार निकल के आता है। कंपैरिजन ब्राह्मण लाइफ में भी कई बार कंपैरिजन करने लगते हैं, तो ब्राह्मणों में भी जिद का संस्कार जागृत हो जाता है। ब्राह्मण लाइफ में किस बात का कंपैरिजन करते हैं? उसमें कंपैरिजन कैसे करते हैं? हाँ, किस बात के लिए होता है ब्राह्मणों का आपस में कंपैरिजन? हाँ, साधनों में भी हो जाता है, साधना में भी हो जाता है, दोनों बात में कंपैरिजन हो। हम्म, दोनों बातों में कंपैरिजन होता है कि इसके पास ये चीज़ है, मेरे पास ये चीज़ नहीं है, इनको यज्ञ से गाड़ी मिल गई, मुझे नहीं मिली, इनको रूम अकेले माना सिंगल रूम मिल गया, मुझे नहीं मिला। ऐसी छोटी छोटी बातों में ब्राह्मणों में जिद हो जाती है। या मैं ये डिपार्टमेंट, कई बार <clears throat> अभिमान आ जाता है तो मैं इस डिपार्टमेंट में काम नहीं करूंगा, मैं इनके साथ सेवा नहीं करूंगा। ये सब क्या है, छोटी छोटी बातें जिद के संस्कार को जागृत करती है। और कई बार पुरुषार्थ में भी जिद करने लगते हैं। पुरुषार्थ में कैसे जिद होती है? <laughs> आप तीन बजे उठते हो तो हम दो बजे उठेंगे। और और कैसे, कई बार दूसरों से जिद नहीं होती है, अपने ही अंदर सूक्ष्म में जिद होती है। मैं ऐसे ही पुरुषार्थ करूंगा, मैं शाम का योग यहीं बैठ के करूंगा, मैं इनके मना इसी जगह पे करूंगा या फिर इसी तरह से करूंगा, या मैं मुरली के टाइम से पहले मुरली पढ़ लूंगा और मुरली के टाइम फिर मैं माना जो भी अलग अलग तरह के हर एक के संकल्प होते हैं जिसको हम सोचते हैं कि शायद ये हमारी पुरुषार्थ में दृढ़ता है, लेकिन वो होती है हमारी जिद, होल्डिंग नेचर। ये जो जिद और दृढ़ता है, इन दोनों के बीच में बहुत ऐसा डिफरेंस है कि कई बार हमें समझ ही नहीं आता है कब हम दृढ़ संकल्प करते करते जिद का संकल्प करने लगते हैं। अंदर में हम सोच रहे होते हैं कि नहीं, हम तो दृढ़ हैं अपने संकल्पों पे या अपनी इस बात पे मैं दृढ़ हूं कि कुछ भी हो जाए मैं तो ये चीज ऐसे ही करता हूं, लेकिन वो दृढ़ता कब हमारी जिद बन जाती है हमें पता नहीं चलता। दृढ़ता के लिए परमात्मा के महावाक्य हैं कि दृढ़ता सफलता की चाबी है। अगर आपने कोई भी दृढ़ संकल्प किया है उसको सफल होना ही है, लेकिन जिद सफलता की चाबी नहीं है। लेकिन हमारी वो दृढ़ता है या जिद है, कई बार हम इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं। कुछ चीजें हम ब्राह्मण लाइफ में कर रहे होते हैं जिसे हमें, जिसको करते हुए हमें लगता है कि हम बहुत दृढ़ हैं अपने नियमों पे, अपनी श्रीमत पे हम बहुत दृढ़ हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो कब जिद बन गई है हमारी पता नहीं पड़ता है। तो कैसे पता पड़े कि ये बात मेरी दृढ़ता वाली है या जिद वाली है? क्या डिफरेंस है दृढ़ता और जिद में? क्या डिफरेंस है दृढ़ता और जिद में? जैसे जिद के लिए अभी हमने सुना ना कि किसी ना किसी विकार के फलस्वरूप जिद आती है, या तो अभिमान होगा या गुस्सा होगा, मोह, कुछ भी होगा। लेकिन जो दृढ़ता है वो किसी अभिमान के फलस्वरूप नहीं आती है। दृढ़ता आत्मा का संस्कार है। किसी बात पर दृढ़ रहना मतलब अपनी आत्मा की पावर को बढ़ाना, लेकिन किसी बात की जिद करना मतलब आत्मा की पावर को कम करना। दृढ़ता वाली आत्मा हमेशा स्टेबल रहेगी।
लेकिन जिद वाली आत्मा तुरंत तुरंत वो उसका हलचल में वो आ जाएगी, असमंजस में पड़ जाएगी। और दृढ़ता वाली आत्मा का और क्या गुण होगा जिससे हम पहचान पाए कि ये दृढ़ता है, जिद नहीं है? क्या कंसिस्टेंसी रहेगी, वो दृढ़ रहेगा, अपनी बात पे ही अड़ा रहेगा, चलता रहेगा उसी बात पे। और हाँ जी, एडजस्टेबल भी होगा। जिद वाला क्या है, वो किसी की भी बात सुनने समझने को तैयार नहीं होता है, लेकिन दृढ़ता वाला दूसरे की बात को सुनकर समझकर उसके बाद अपना निर्णय लेता है। और दृढ़ता वाला क्या करता है, दृढ़ता वाला सॉफ्ट होता है और जिद वाला कठोर होता है। उसका बात करने के तरीके से ही आपको समझ में आ जाएगा कि ये जिद कर रहा है, कड़क नेचर होता है उसका। और दृढ़ता वाला और क्या करता है, अपने लक्ष्य के प्रति सजग रहेगा, दृढ़ स्टेबल रहेगा। और वो तो हमने बात की ना, स्टेबल रहेगा और वो हलचल में आता रहेगा। दृढ़ता वाला हमेशा अपने दिल की सुनता है, दिल से काम करता है, इसीलिए वो इतनी जल्दी होपलेस नहीं होता। लेकिन जो जिद वाला होता है ना, वो अपना दिमाग चलाता है हर बात में, इसलिए वो बहुत जल्दी होपलेस हो जाता है कि पता नहीं मेरा कुछ होगा कि नहीं। और दृढ़ता के साथ जो चीज जुड़ी हुई है वो है सफलता, लेकिन जिद के साथ सफलता नहीं। अगर जिद वाला बाय चांस अपनी बातों से अड़ के किसी भी तरह सफल हो भी जाएगा तो भी उसको क्या नहीं मिलेगा, खुशी नहीं मिलेगी, संतुष्टता नहीं मिलेगी, क्योंकि जिद का संस्कार कभी भी व्यक्ति को संतुष्टता नहीं दिला सकता। बहुत जिद करके हम वो काम कर तो लेते हैं, लेकिन बाद में फिर लगता है कि सब कुछ हो गया है, लेकिन फिर भी वो खुशी नहीं है, जो चाहिए था वो फिर भी नहीं मिला। तो वो है दृढ़ता और जिद में डिफरेंस। इसलिए हम खुद ही चेक करें कि जब हम परमात्मा की श्रीमत पर भी चल रहे हैं, हम कहते हैं कि मैं दृढ़ हूं, तो हम चेक कर ले कि मेरी उस दृढ़ता में कहीं अभिमान तो नहीं छिपा हुआ है। कई बार इसी बात का बहुत अभिमान होता है कि हम लोग श्रीमत पे बहुत अच्छे से चल रहे हैं और फिर हम दूसरों को देखने लगते हैं कि ये अच्छे से नहीं चल रहा है, वो अच्छे से नहीं चल रहा है। जो आत्मा ये कंपैरिजन भी कर रही है ना कि दूसरी आत्माएं कैसे चल रही हैं और मैं कैसे चल रही हूँ, तो उसमें भी वो दृढ़ता नहीं है, वो जिद कर रही है सबसे आगे निकलने की। तो इसीलिए ब्राह्मण लाइफ में भी इस बात को हमें समझना जरूरी है, क्योंकि अगर हम दृढ़ता सोचकर जिद करते रहेंगे ना, आत्मा धीरे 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 कमजोर होती रहेगी और हमें पता भी नहीं पड़ेगा। हमें तो लगेगा हम तो दृढ़ता से हर काम कर रहे हैं। जैसे ब्राह्मण बनने के लिए भी, ब्रह्मा कुमार कुमारी बनने के लिए भी हमने क्या किया, दृढ़ता रखी ना।
दृढ़ता रखी हमने। जिद कैसे रखी हमने ब्राह्मण बनने के लिए? <laughs> नहीं, जिद पूर्वक दृढ़ता नहीं हो। जिद मतलब तो आपने किसी ना किसी विकार के वश वो बात की। जैसे हमने ब्राह्मण बनने के लिए हम लोगों ने संकल्प किया कि नहीं, हमें शादी नहीं करनी है, हमें ब्रह्मा कुमार कुमारी बनना है, तो ये क्या था, हमारी जिद थी क्या? नहीं, शादी नहीं करनी, दूसरों के लिए जिद थी। लोगों को लग रहा था कि ये जिद है, लेकिन हमारी दृढ़ता थी, क्योंकि इस संकल्प के पीछे कोई भी विकार, कोई भी कमजोरी काम नहीं कर रही थी, ये सिर्फ एक दृढ़ संकल्प था। और इसके आगे जो हमारा लक्ष्य था वो बिल्कुल क्लियर था कि हमें क्यों नहीं करना है ये। जैसे हम लोग पहले जब ज्ञान में चलते हैं, घर वाले रोकते हैं मुरली क्लास में नहीं जाओ, फिर भी हम जाते हैं तो वो लोग बोलते हैं जिद करते हैं, इतना मना करो उसके बाद भी जाते हैं, लेकिन वो जिद नहीं, वो दृढ़ता है। वो दृढ़ता क्यों है? क्योंकि उसके पीछे हमारा लक्ष्य ना तो किसी को कोई भी तरह का नुकसान पहुंचाना है, ना ही हम किसी ना किसी विकार के वश वो काम कर रहे हैं। अगर हम लोग, अगर कोई मना कर रहा है मुरली क्लास नहीं जाओ और हम गुस्से से उसको बोल रहे हैं क्यों नहीं जाए, हमको तो जाना ही है, आपको क्या करना है उसमें, तो ये तो फिर यहाँ पे देह अभिमान, अहंकार, गुस्सा सब काम कर रहा है, फिर ये दृढ़ता नहीं है, फिर ये जिद है। तो कोई भी बात जब हम बोलते हैं और हम कहते हैं कि हम दृढ़ता से ये काम कर रहे हैं, हमारे बोलने की टोन से ही पता चल जाता है कि ये दृढ़ता है या हमारी जिद है। हमारे घर वालों ने, सबके ही घर वालों ने रोका ना, इधर नहीं जाओ, नहीं जाओ, लेकिन हमारा उनको जो बात का जवाब देने का तरीका था उसी से वो पता पड़ जाता है कि ये अपनी बात में दृढ़ है या फिर ये जिद कर रहे हैं। और जिन आत्माओं ने जिद की वो आत्माएं फिर ज्ञान में चल भी नहीं पाती हैं, क्योंकि उनको अंदर में खुद भी क्लियर ही नहीं होता है कि हम लोग ये जिद कर क्यों रहे हैं। उस किसी की देखा देखी थोड़ा थोड़ा चलने लगते हैं। और जिद वाली आत्मा कभी भी सफल नहीं हो पाती। अगर जिद करते रहेंगे घर वालों से, फैमिली से, तो सफल नहीं हो पाते। और अगर इन केस किसी ना किसी तरह सफलता मिल गई, उन्होंने आपकी जिद मान ली और आपको बना दिया ब्रह्मा कुमार कुमारी, तो उसके बाद क्या नहीं मिलेगी? ना तो संतुष्टता मिलेगी, ना खुशी मिलेगी। फिर लगता है कि बाबा का बन तो गए, लेकिन खुशी फिर भी नहीं मिल रही है। क्यों? क्योंकि जब आप बाबा का बन रहे थे उस समय आपके माइंड में वो दृढ़ता नहीं थी, वो एक जिद का संस्कार था जो काम किया। हम सब जब बाबा के बने, हम सबको बहुत सारी बातें सुननी पड़ी ना, बहुत सारी बातों में हमें थोड़ा टोन बढ़ा के भी जवाब देना पड़ा और बहुत सारी बातों में शांत रह के भी जवाब देना पड़ा, लेकिन माइंड में तो क्लियर था ना कि हम लोग क्या कर रहे हैं, तो इसलिए उसको जिद नहीं कहेंगे। जैसे मैं एग्जाम एक बात बताती हूँ, हमारे, हम जिस सेंटर से थे कुरुक्षेत्र से, तो हमारे एक सीनियर भाई जी थे उधर, लक्ष्मण भाई जी, सब लोग जानते ही हैं, उनका बाबा मुरली में भी नाम लेते थे कि जिन्होंने दधाची ऋषि की तरह अपनी हड्डी हड्डी सवा कर दी यज्ञ में।
तो वो अपना अनुभव सुनाते थे कि मैं ज्ञान में चलने के पहले ना मैं बहुत विकारी था, सिगरेट शराब सब पीता था, बहुत गुस्सा करता था। बच्चों, वो टीचर थे तो बच्चों को मारते थे, माना बोलते मेरे में सब बुराइयां थी ज्ञान में चलने के पहले। फिर उनकी युगल को ज्ञान मिला, युगल से उनको ज्ञान मिला, और वो जब ज्ञान में चल पड़े तो धीरे धीरे अपने संस्कारों को उन्होंने सुधारा। तो लोगों ने कहना शुरू किया 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली। तो वो बोले कि लोग मुझे ऐसे ही बोलते थे जो मेरे साथ के टीचर थे कि हाँ देखो 900 चूहे खा के अब ये बिल्ली हज को चली। तो बोले मैं उनको जवाब देता था कि चलो 900 चूहे खा के ही सही, बिल्ली चल तो पड़ी हज को, तुम लोग तो अभी भी चूहे खा रहे हो। तो ये क्या है, माना एक बड़ी बात को एक छोटे रूप से आराम से जवाब देना। इसमें करने वाला बहुत गुस्सा और अहंकार भी दिखा सकता था कि भाई मैं, मेरी लाइफ है जो कर रहा हूँ, लेकिन नहीं, बात का जवाब देने का भी एक तरीका होना चाहिए। तो ये जिद का संस्कार जिसको हमें परखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये हमारी दृढ़ता की शक्ति के साथ बहुत मैच करता है और इसीलिए हमें इसके कंफ्यूजन से बचना है। तो परिवार में नहीं, आत्म प्रकाश भाई जी, पहले आत्म प्रकाश भाई जी जो ज्ञान अमृत प्रेस में है, उसके बाद धीरे धीरे पूरा परिवार फिर उनका ज्ञान में चला। तो ये जिद का संस्कार जो आत्मा की शक्ति को बहुत कम करता है, और ये सबसे ज्यादा डेंजरस इसलिए है क्योंकि ये आत्मा की सोचने समझने की शक्ति को बिल्कुल क्षीण कर देता है। हमें पता ही नहीं लगता है कि हम क्या कर रहे हैं और हम क्यों कर रहे हैं। तो इसीलिए वैसे तो ब्राह्मण आत्माओं में ये संस्कार बहुत ही कम होगा, लेकिन फिर भी अगर हमें हमारे अंदर ये संस्कार है तो इस संस्कार से मुक्त होने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्या सॉल्यूशन है इस संस्कार से के ऊपर विजय पाने के लिए? सकारात्मक जिद, सकारात्मक जिद के संकल्प। <laughs> जी हाँ जी, कैसे अच्छा है? नहीं, हमने वही बात की ना, जिद और दृढ़ता। वो दृढ़ता रखता है कि मुझे एग्जाम में इतना इतना परसेंटेज लाना है, तभी वो ला पाता है। अगर वो जिद करेगा ना, जिद वाली आत्मा की शक्ति पहले ही डाउन हो जाती है और वो फिर दूसरों से भी कंपेयर करने लगता है कि उसका कितना आ रहा है, वो कितना पढ़ाई कर रहा है, वो आत्मा फिर नहीं ला पाती है। दृढ़ता और जिद हमें हर चीज में लगता है। मैंने भी जब ये टॉपिक मिला ना, तो जैसे ही जिद के संस्कार की बात आई तो मैंने सोचा हम सबने जिद की है बाबा का बनने के लिए। तब ये मुझे भी क्लैरिटी नहीं थी कि जिद और दृढ़ता में अंतर होता है। हमने भी सोचा कि ये सब तो हम लोग भी तो सब बाबा का बने हैं जिद करके, लेकिन नहीं।
जिद एक नेगेटिव वे में बोला जाता है, दृढ़ता एक पॉजिटिव वे में बोली जाती है। जिद ज़्यादातर नेगेटिव चीज़ों के लिए ही की जाती है और दृढ़ता हमेशा किसी पॉजिटिव संकल्प के लिए की जाती है। तो दृढ़ता को हमें अपने अंदर बढ़ाना है, लेकिन जिद के संस्कार को हमें खत्म करना है। तो किसी भी संस्कार को खत्म करने के लिए सबसे पहला स्टेप क्या है? सबसे पहले तो चेक करना कि मेरे अंदर वो संस्कार है या नहीं है, और चेक करने के बाद फिर एक्सेप्ट भी करना कि हाँ ये मेरे अंदर संस्कार है। उसके बाद ही हम चेंज कर पाएंगे। अगर हम सिर्फ सीधा कोशिश करें चेंज करने की, लेकिन उसके पहले एक्सेप्ट करना ज़रूरी है कि मेरे अंदर ये बुराई है। जैसे कईयों के अंदर गुस्सा होता है लेकिन वो मानते नहीं है कि मेरे अंदर गुस्सा है, वो बोलते हैं काम कराने के लिए करना पड़ता है, लेकिन तभी इसीलिए वो संस्कार सारा जीवन भी पुरुषार्थ करते रहते हैं तो भी खत्म नहीं होता है, क्योंकि एक्सेप्टेंस नहीं है। तो जिद के संस्कार की भी पहले चेकिंग है या नहीं है, अगर है तो एक्सेप्टेंस कि हाँ मेरे अंदर है। फिर तीसरा स्टेप है कि उसको हमें चेंज करना है, और चेंज करने के लिए बहुत सिंपल सा सॉल्यूशन बाबा ने हमें हर संस्कार के लिए वही सॉल्यूशन दिया है कि आप आत्माओं के मनसा में बहुत शक्ति है, आपके संकल्पों में बहुत शक्ति है। अगर जिद का संकल्प करके हम जिद के संस्कार को जागृत कर सकते हैं तो ज्ञान का संकल्प करके उस संस्कार को हम दबा भी सकते हैं। जैसे जिद का संस्कार क्या कहता है, मैं क्यों झुकूं, मैं क्यों सुनूं, मैं क्यों बोलूं, वो हर बात में क्यों क्यों कहता है। और ज्ञान का संस्कार क्या कहता है, मुझे ही झुकना है, मुझे ही सुनना है, मुझे ही करना है, मुझे ही मुझे ही सुनाना है। तो ये जो संस्कार, जिद का संस्कार हर बात में क्यों क्यों कहता है, और ज्ञान का संस्कार मुझे ही करना है। और मुझे ही क्यों करना है? क्योंकि मैं शक्तिशाली आत्मा हूं। कई बार क्वेश्चन आता है, हर बार मुझे ही झुकना है क्या? तो बाबा कहते हैं हाँ झुकना है, क्योंकि आप शक्तिशाली आत्मा हो। मुझे ही सुनना है तो हाँ मुझे ही सुनना है, क्योंकि मैं शक्तिशाली आत्मा हूं ना। भगवान मुझे पढ़ा रहा है, मुझे शक्ति दे रहा है। दूसरी आत्मा क्या कर रही है उससे हम उसको कंपेयर नहीं करें, मुझे ही करना है। तभी हम इस संस्कार से धीरे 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 डिटैच हो पाएंगे, है ना। और जिद के संस्कार के लिए और हम लोग क्या मेहनत कर सकते हैं इस संस्कार को खत्म करने के लिए?
विनम्रता, बिल्कुल उससे अपोजिट जो चीज है उसको हम अपने जीवन में लाएं। जैसे कहते हैं ना कि कोई बाल्टी में गंदा पानी है, उस गंदे पानी को निकालने का तरीका है कि उसके ऊपर साफ पानी खोल दिया जाए तो धीरे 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 वो अपने आप बाहर निकलने लगता है। गुस्से के संस्कार को शांत करने के लिए हम बोलते हैं जितना हम शांति का संस्कार धारण करते रहेंगे गुस्सा अपने आप दूर होता रहेगा। तो जिद के संस्कार को दूर करने के लिए उसके अपोजिट जो संस्कार है विनम्रता, उसको हम अपने जीवन में लाएं। और ये हम धीरे धीरे करेंगे तो ये इतना इजी भी हो जाएगा, क्योंकि देखिए हमारे मन के संकल्पों पे ही हर चीज निर्भर करती है। कोई भी परिस्थिति है वो निर्भर कर रही है हमारे मन के संकल्पों पे, हमारी अपनी स्थिति भी हमारे मन के संकल्पों पे निर्भर कर रही है। जैसे कई बार आपने भी अनुभव किया होगा कि कई बार सब कुछ अच्छा चल रहा होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, लेकिन फिर भी हमारा मन डाउन होता है, दुखी होता है, परेशान होता है। कुछ भी बाहर गलत नहीं है लेकिन फिर भी मन अशांत है। तो अगर कुछ भी बाहर गलत नहीं होते हुए भी मन अशांत रह सकता है, तो कुछ भी बाहर सही नहीं हो, सही होते हुए भी अगर मन अशांत रह सकता है तो सब कुछ गलत होते हुए भी मन शांत रह सकता है ना। सब कुछ गलत था तो भी मन अशांत था, सब कुछ सही है तो भी मन अशांत है। तो यानी कि मन की स्थिति किसी भी परिस्थिति पे निर्भर नहीं करती है। हम सोचते हैं कि बाहर ऐसा ऐसा एनवायरनमेंट है इसलिए मेरा मन अशांत है, उसके कारण मन अशांत नहीं होता है। मन अशांत होता है हमारे अपने संकल्पों के कारण। जैसे दो तीन दिन पहले मैंने कहीं पे पढ़ा था, उसमें उन्होंने क्या बोला था कि मान लीजिए आप चाय का कप लेके खड़े हैं, पीछे से कोई आदमी आया, उसने थोड़ा धक्का लगाया, आपके कप से चाय गिर गई। तो तभी किसी दूसरे ने आके पूछा कि आपके कप से चाय कैसे गिर गई, तो आप क्या बोलेंगे कि कोई आया, उसने धक्का दिया, उससे मेरे कप से चाय गिर गई। तो उसमें उन्होंने कहा कि आपके कप से चाय इसलिए नहीं गिरी क्योंकि किसी ने धक्का दिया, आपके कप से चाय इसलिए गिरी क्योंकि आपके कप में चाय थी। इसका मतलब क्या है कि कप से वही छलकेगा, कप से वही छलकेगा जो कप में है। दिमाग रूपी कप से भी वही छलकेगा जो उसमें है। भले कोई कैसा भी धक्का दे, किसी ने जोर से दिया, प्यार से दिया, जो भी दिया, हमारे मुख से वही बात निकलेगी जो हमारे मन में भरी हुई है। अगर हमारे इस बुद्धि रूपी कप में घृणा, ईर्ष्या, द्वेष ये सब भरा हुआ है, जरा सा धक्का लगते ही वो छलक पड़ेगा। लेकिन अगर हमारे इस बुद्धि रूपी कप में प्यार, सद्भावना, शुभ भावना, शुभकामना भरी हुई है, तो कैसा भी धक्का लगे छलकेगा वही। तो आपके बुद्धि रूपी कप से क्या झलक रहा है वो डिपेंड करता है कि आपने उसमें क्या भर के रखा है।
तो जिद के संस्कार को और दृढ़ता के संस्कार को दोनों को हम अच्छे से समझें और चेक करके अपने अंदर चेंज करें और उसके अपोजिट संस्कार को भी जीवन में लाने की कोशिश करें। अच्छा, ओम शांति। ये भी जिद है कि छह बजे तक करना ही पहले हो गया। किसी को कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं। जिद कहाँ कहाँ आती है वो तो हमने बात की ना। <laughs> किसी का कोई प्रश्न ही नहीं है, सबको अच्छे से समझ आ। सकारात्मक जिद दिशा माना मेन मतलब है कि भाई जिद का संस्कार किसी विकार के फलस्वरूप जागृत नहीं हुआ, क्योंकि मैक्सिमम जो जिद का संस्कार होता है उसके पीछे कोई विकार काम कर रहा होता है। लेकिन अगर हम उसको पॉजिटिव वे में ले रहे हैं कि हाँ कि मुझे इससे इन जो भी आपने बोला अनुभवों की जिद करो या बाबा के साथ जिद करो, लेकिन फिर भी मैं सोचती हूँ उसके लिए जिद शब्द उतना एक्यूरेट नहीं है। जिद में नेगेटिविटी है, क्योंकि जिद शब्द से ही लगता है कि ये कोई सिद्ध करने वाली बात है। क्योंकि मैंने अव्यक्त महावाक्य उसमें जैसे आपने कहा था कि अव्यक्त महावाक्य क्या है, तो मुझे मेन यही महावाक्य समझ आया कि जिद वाला सिद्ध करता है अपनी बात को, और जहां पे सिद्ध करने की बात आ जाती है वहां पे गुस्सा और अहंकार अपने आप ही आ ही जाता है कोई भी बात को सिद्ध करने में। बालहट, राजहट और स्त्रीहट। अच्छा, मूल स्रोत अगर देखा जाए तो अहंकार जो है, अभिमान, अभिमान एकदम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है जिद के। जहां पे भी जिद जागृत होती है उसमें कहीं ना कहीं आत्मा अभिमान, देह अभिमान में है, इसीलिए जिद जागृत होती है, बॉडी कॉन्शियस है। हम्म, वो तो बच्चों की बात, यहाँ हम बड़े होके भी अगर जिद करते हैं तो यज्ञ में भी उत्पात मच जाता है। कहाँ भी, जहां भी जिद आएगी वहां पे कोई ना कोई नुकसान जरूर होता ही है, वातावरण खराब हो जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल। सबसे पहले तो जिद वाली आत्मा खुद ही टेंशन में रहेगी, खुद ही परेशान रहेगी, और वो फिर जो परेशान होता है वो दूसरे को परेशान करता ही है। बिल्कुल बिल्कुल, ये बात भी बिल्कुल सही है। जिद करने का तरीका भी अलग अलग होता है। कई दूसरे को नुकसान पहुंचाते हैं और कई खुद को नुकसान पहुंचाते हैं कि फिर ये लोग हमारी बात मानेंगे। हाँ, वो भी एक जिद्दी है ना कि अगर आप हमारी बात नहीं मानेंगे तो हम कुछ सुसाइड कर लेंगे, कुछ कर लेंगे। ये भी एक प्रकार की जिद है। खुद को बंद कर लिया था कोप भवन में, ये भी उसकी जिद थी ना। तो यही होता है, जिद वाली आत्मा खुद को भी नुकसान पहुंचाती है और दूसरे जो आसपास की आत्माएं हैं वो तो परेशान रहते ही हैं।
हाँ, और ये तो नेचुरल, जो खुशी में नहीं रहेगा वो तो दूसरे को खुश देख ही नहीं पाएगा, वो अपने आप ही दूसरे की खुशी उसको अच्छी नहीं लगेगी। जो आत्मा खुद खुश होगी ना, वो अप, कोशिश करेगी कि मेरे आसपास हर आत्मा खुश रहे, लेकिन जो खुद फ्रस्ट्रेट होगी उसको अगर कोई खुश दिखेगा भी तो भी उसको अच्छा नहीं लगता। <laughs> जिद के कारण अपने जिद में। हाँ। हम्म। फिर उनकी जिद, माना है कि इसमें बुद्धि को डाइवर्ट करने वाली भी बात है। हाँ, खुद ही वो धीरे धीरे। देखो, जिद का सबसे पहला तो यही है कि वो सोचने समझने की शक्ति को ही खत्म कर देता है। तो जहाँ आत्मा की सोचने समझने की शक्ति खत्म हुई, वहाँ तो नुकसान ही नुकसान है। आपको पता ही नहीं पड़ेगा कि मैं क्या कर रहा हूँ, और जो जो करते जाओगे वो लगेगा कि मैं सही कर रहा हूँ, लेकिन होगा वो पूरी तरह गलत। जैसे कई आत्माएँ जो यज्ञ को छोड़ के भी चली जाती है, उनको अंदर से नहीं होता, उनको लगता है कि नहीं हमने सही किया, हम बिल्कुल राइट कर रहे हैं। महसूसता की शक्ति खत्म हो जाती है, उनको समझ ही नहीं आता है कि हमने कुछ गलत किया। कई बार जिद में दूसरों का नुकसान कर देते हैं तो भी लगता है कि नहीं ये सही किया, ऐसे ही होना चाहिए था। तो सबसे मेन नुकसान तो यही है, जिसकी सोचने समझने की शक्ति खत्म, वो आत्मा तो फिर आगे अपना पुरुषार्थ कर ही नहीं पाएगी। हाँ जी, देखिए जैसे अभी ये बताया इन्होंने कि भाई अगर छोटा बच्चा जिद कर रहा है तो उसके बड़ा है। अगर कोई आत्मा ज्ञान नहीं समझती है तो सबसे अच्छा तरीका तो हमारी मनसा सेवा है किसी भी आत्मा के प्रति। उसको आप जो बात बोल के नहीं समझा पा रहे हैं, आप मनसा पावर से उसको वही बात समझाएँ। उसको इमेजिन करें अपने सामने, जो जो बात आप उससे कहना चाहते हैं मनसा स्वरूप में कहें। उसको आत्मा <coughs> उसको आत्मा देख के बाबा से पावर लेके। आत्मा, कई आत्माएँ ऐसी होती हैं जो आपके बोल को एक्सेप्ट नहीं करती है, तो उनके लिए सबसे अच्छा तरीका बाबा ने मनसा सेवा का ही बताया। और जो एक ये भी जरूरी होता है कि उनकी भी बात हम सुने, वो क्या कहना चाहते हैं, उनकी जिद क्यों है उस बात में, उस बात को भी हम अच्छी तरह समझें। हम सीधा किसी की भी बात को रिजेक्ट कर देंगे ना कि नहीं आप तो जिद कर रहे हो, ये बात ठीक ही नहीं है, तो भी आत्मा को लगता है कि मुझे ठीक से टाइम नहीं दिया, मुझे सुना नहीं। जैसे लोग कोर्स करने आते हैं तो कितनी तरह की बातें करते हैं, पर हमारा काम होता है कि हम उनकी हर बात को सुनते हैं, इधर उधर की नेगेटिव पॉजिटिव, उसके बाद हम उन्हें ज्ञान की पॉइंट दे तो वो आत्मा एक्सेप्ट करेगी। वो बच्चे ने बोलना शुरू किया, आपने साथ ही उसको ज्ञान की पॉइंट दे दी कि नहीं भाई ऐसे नहीं, बाबा तो ऐसे कहता है, तो वो फिर उसमें उसकी नहीं होती है, उसमें उन्नति नहीं हो पाती आत्मा की। बिल्कुल बिल्कुल, बाबा लास्ट में तो, हाँ लास्ट में तो फुल स्टॉप लगाने के लिए कहते हैं। आपने अपनी तरफ से कोशिश की, बोल के भी समझाया, मनसा से भी समझाया, लेकिन फिर भी आत्मा उसी मार्ग पे जाना चाहती है, तो फिर आत्मा के हिसाब किताब या उसके कर्मों का वो है जो उसको उस मार्ग पे ले जा रहा है, फिर उसमें आपको डिटैच रहना पड़ेगा।
हाँ वो तो है, अगर फिर भी पर माँ माँ बाप, माँ और बच्चे के रिलेशन में सबसे ज्यादा होता है कि मोह होता है और माँ नहीं देख सकती है कि बच्चा किसी भी गलत मार्ग पे जाए। पर हर आत्मा हमें बाबा जैसे बताता है ना कितनी जर्नी करके आई है, तो उस आत्मा के कि, किस किस आत्मा से हिसाब किताब है हमें नहीं पता है। हम सिर्फ उसका ये जीवन देख रहे हैं, लेकिन इसके पहले भी उसके कितने जन्म हुए और कितने हिसाब किताब है, तो आत्मा को वो चुकतू करने ही पड़ेंगे, कितना भी आप कोशिश करें। लेकिन ये लास्ट स्टेप है, पहले कोशिश करनी है, सब तरह से उसको समझाना है। <laughs> गीत तो बजा दीजिए आप। <laughs> ठीक है, ओके, ओम शांति।
संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो। नैतिकता की सुरसरिता में जन जन मन पावन हो, संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो। अपने से अपना अनुशासन जीवन की परिभाषा। अपने से अपना अनुशासन जीवन की परिभाषा। वर्ण जाति या संप्रदाय से मुक्त धर्म की भाषा। छोटे छोटे संकल्पों से, छोटे छोटे संकल्पों से मानस परिवर्तन हो, संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो।
मैत्री भाव हमारा सबसे प्रतिदिन बढ़ता जाए। मैत्री भाव हमारा सबसे प्रतिदिन बढ़ता जाए। समता सह अस्तित्व समन्वय नीति सफलता पाए। शुद्ध साध्य के लिए नियोजित, शुद्ध साध्य के लिए नियोजित मात्र शुद्ध साधन हो। संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो।